अस्सलाम Alaikum मोहतरम स्टूडेंट, कैसे हैं तमाम लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। फाइनली मैं आप लोगों के लिए सेंटअप एग्जामिनेशन देख पा रहा हूँ आप लोग इंटर सेंटअप एग्जामिनेशन 2023 का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर के साथ हाजिर हुआ हूँ। आप लोगों को क्वेश्चन को देखना हो बहु इसी तरह आप लोगों को छाप के आ जाना है। पूरा फुल्ली सॉल्यूशन मैं आप लोगों को इसी वीडियो में, इसी क्लास में आप लोगों को देने वाला हूँ। सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव का क्वेश्चन आप लोगों को कैसे कैसे डाउनलोड करना है वो मैं आप लोगों को पहले प्रोसेसिंग बता दे रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो आप लोगों को सर्च करना है, जिस नाम से आपको चैनल शो हो रहा है उसी नाम से प्ले स्टोर पर आप लोगों को जाकर के सर्च करना है AS URDU Education का एप्लीकेशन को जो है न्यू यूज़र आईडी से आप लोगों को जो है लॉगिन करके डाउनलोड करने के बाद एक टेस्ट वाला सेक्शन आएगा, वहाँ पर जाकर के आप लोगों को फ्री मटेरियल वाला एक फ्री PDF का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप लोगों को बिल्कुल जो है सब्जेक्ट का पूरा सॉल्यूशन, फुल्ली सॉल्यूशन मिल जाएगा। और जो भी स्टूडेंट कोर्स वगैरह परचेज करना चाहते हैं आप लोग कोर्स पे भी ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ पे कंप्लीट कोर्स की तैयारी करवाई जाती है, ठीक है। जितने स्टूडेंट पिछली मरतबा यहाँ पे कोर्स ज्वाइन कर चुके हैं, ठीक है, सारे के सारे स्टूडेंट का 95, 96, 97, 98 तक जो है नंबर आ चुका है। आप लोगों में, आप लोगों को भी अगर नंबर लाना है इसी तरह तो आप लोग इस चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए और कोर्स ज्वाइन करना ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। आइए फाइनली हम लोग आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। क्लास जो है बहुत फास्ट होने वाली है क्योंकि हम लोग को डायरेक्ट जो है क्वेश्चन देखना और आंसर को देखना है, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन पेपर जो है आपका सभी स्ट्रीम के लिए, आईएससी, आईकॉम, आईए सारे स्ट्रीम के लिए, साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स तीनों स्ट्रीम के लिए ये क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। चलिए जिस तरह क्वेश्चन पेपर आप लोगों को ये देखने के लिए मिलेगा उसी तरह आप लोगों को एग्जाम में भी देखने के लिए मिलेगा और यही क्वेश्चन के पैटर्न पर ही आपका मेन्स एग्जाम भी होता है। आप लोगों का सिलेबस का भी अंदाजा लग जाएगा इस क्वेश्चन पेपर से, ठीक है। टोटल 100 क्वेश्चन है, 100 में से आप लोगों को 50 का जवाब देना है। अब 50 से ज़्यादा आप लोगों को जो है सवाल का जवाब आज नहीं देना है, ठीक है। मैं पूरा का पूरा 100 क्वेश्चन का सॉल्यूशन करने वाला हूँ। आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 से सवाल नंबर 1 पे पूछ रखा है, ध्यान से देखेंगे। नज़ीर अहमद की कहानी के मुसन्निफ कौन है? सही आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, फरहतुल्ला बेग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी यानी फरहतुल्ला बेग। मैं इसको जूम कर लेता हूँ। चलिए अगला क्वेश्चन आपके पास दूसरा नंबर क्वेश्चन, सी पारे दिल किसकी तसनीफ है? सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ख्वाजा हसन निज़ामी। नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर पर सैयद सुलेमान नदवी की वफात कब हुई? सही आंसर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए चार नंबर क्वेश्चन को फटाफट से देखते हैं। मैं यहाँ पे टिक लगा रखा हूँ, आप लोग देख लेना, ठीक है। इंशाइया का मकसद क्या होता है? जिद्दत तराजी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पांच नंबर पे जन्नत से हुक्म सफर किसे हुआ? ऑप्शन नंबर बी हजरत आदम अलैहिस्सलाम। छह नंबर क्वेश्चन किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन ने बागो बहार जैसी किताब की तर्जमा की? John Gilchrist, option number B हो जाएगा, ठीक है। सात नंबर क्वेश्चन टोबा टेक सिंह किसका अफसाना है? सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सादत हसन मंटो। आठ नंबर क्वेश्चन अफसाना प्रॉमिस का मरकजी किरदार कौन? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अम्मू हो जाएगा, ठीक है। नौ नंबर क्वेश्चन शफी जावेद की पैदाइश कब हुई? सही आंसर की बात करो ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में। इनमें से कौन अफसाना निगार शामिल निसाब है? सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सलाम बिन रज्जाक, ठीक है। चलिए टिक नहीं मारता हूं, कोई दिक्कत प्रॉब्लम तो नहीं है ना। ग्यारह नंबर क्वेश्चन बताना मौलाना आजाद की पैदाइश कहाँ हुई? सही आंसर की बात करो ऑप्शन नंबर डी मक्का मुकर्रमा। बारह नंबर क्वेश्चन किसी शख्स की तहरीरी तस्वीर कशी को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर बी खाका निगारी कहते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन मिर्जा फरहतुल्लाह बेग की बेग जो है कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दिल्ली हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन रॉकफेलर का ताल्लुक किस मुल्क से था? सही answer option number D America, ठीक है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन ख्वाजा हसन निज़ामी के वालिद का क्या नाम था? सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सैयद आशिक अली। सोलह नंबर क्वेश्चन आपके पास मजमून किस तरह का अदब में शामिल है? गैर अफसानवी अदब हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन शिबली की वफात के बाद सैयद सुलेमान नदवी ने उनकी किस नामुकम्मल तसनीफ को मुकम्मल किया? सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सीरतुन नबी हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन आपके पास क्वेश्चन पूछेगा सैयद सुलेमान नदवी को किस जुबान जुबान में महारत हासिल थी? सही आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अरबी, फारसी और उर्दू तीनों जुबान में महारत हासिल थी। उन्नीस नंबर क्वेश्चन दर्ज में से वजीर आका की तसनीफ कौन है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा तख्लीक अमल हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन बंजारों को और किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन नंबर सी खाना बदोश के नाम से जाना जाता है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन बागो बहार किस फारसी किताब का तर्जमा है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा किस्सा चार दरवेश का तर्जमा है। बाईस नंबर क्वेश्चन उर्दू में मुख्तसर अफसाने की सिर्फ कहाँ से आई है? मगरिब से आई है, यानी मगरिब का मतलब पश्चिम होता है, मैं आप लोगों को कई बार बता चुका हूँ। तेईस नंबर क्वेश्चन मंटू की वफात कहाँ हुई है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा लाहौर में हुई। चौबीस नंबर क्वेश्चन ईवान गजल का ताल्लुक किस सिन्फ से है? ऑप्शन नंबर ए नावल हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन जिलानी बानो कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन नंबर ए बदायूं में पैदा हुए। छब्बीस नंबर क्वेश्चन शफी जावेद ने किस मजमून में एम ए किया? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा समाजियत। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस इब्राहिम सिक्का की तालीम कहाँ तक थी? तो आपका ऑप्शन नंबर सी चौथा पास था। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन किस अफसानवी किस अफसानवी मजमू के लिए सलाम बिन रज़्ज़ाक को साहित्य अकादमी से आवाज़ आवाज़ सॉरी एकेडमी अवार्ड जो है मिला? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा शिकस्ता बुतों के दरमियान, इसके वजह से जो साहित्य अकादमी अवार्ड मिला था सलाम बिन रज़्ज़ाक को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास उनतीस नंबर रिसाला तहज़ीबुल अखलाक किसने जारी किया? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सर सैयद अहमद खान ने जारी किया। तीस नंबर क्वेश्चन गुबार खातिर के खुतूत किस जेल से लिखी गई है? ऑप्शन नंबर सी किला किला अहमदनगर जेल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इकतीस नंबर पर एहसान दानिश बुनियादी तौर पर किस सिन्फ के शायर थे? तो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा नज्म के शायर थे। बत्तीस नंबर क्वेश्चन फसाना अजायब कहाँ लिखी गई है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कानपुर में लिखी गई। तैंतीस नंबर क्वेश्चन सरवर की वफात कब हुई? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी, ठीक है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन बेदी की वफात कहाँ हुई? ऑप्शन नंबर ए मुंबई में हुई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पैंतीस नंबर क्वेश्चन ज़ैल में बेदी का अफसानवी मजमुआ कौन है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कोखजरी। छत्तीस नंबर क्वेश्चन जयप्रकाश नारायण का कौन सा खुतबा शामिल निसाब में कामिल इनकलाब हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। कामिल इनकलाब ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सैंतीस नंबर पे नज्म शब कदर के शायर कौन है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा Mohammad Hussain Azad, option number B, ठीक है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन अली सरदार जाफरी की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में। उनचालीस नंबर क्वेश्चन इनमें से कौन नज्म जो है अली सरदार जाफरी की है? Option number D option number D हो जाएगा मेरा सफर। चलिए चालीस नंबर क्वेश्चन अमीक हनफी की पैदाइश कहाँ हुई? सही आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर डी इंदौर में हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इकचालीस नंबर क्वेश्चन संगे पैरान किसकी शायरी का मजमुआ है? ऑप्शन नंबर बी अमीक हनफी हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन खेती कैसी नज्म है? आजाद नज्म है, ऑप्शन नंबर ए। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन अकबर इलाहाबादी किस तरह के शायर शायर थे? तो ज़रीफ शायर थे, ठीक है। चौवालीस नंबर क्वेश्चन बर्क कलीसा में किस तहजीब व तमद्दुन को तंज तंज का निशाना बनाया है? ऑप्शन नंबर बी अंग्रेजी तहजीब व तमद्दुन का। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन खान बहादुर के खिताब से अकबर इलाहाबादी को कब नवाजा गया? ऑप्शन नंबर डी अठारह सौ अट्ठानबे ईस्वी में। छियालीस नंबर क्वेश्चन जफर कमाली के ज़रीफाना शायर का मजमुआ का अनुवान क्या है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ज़राफत नामा, ठीक है। चलिए ठीक लगा हुआ आप लोग एक बार देख लें फटाफट से। देखिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन बनावटी शायर को अदबी इस्लाम में क्या कहते हैं? मुतशायर कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन जो पिरोडियाँ लिख दे वह शायर का कौन है? तो गमख्वार है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन यूजिन मोहनताले की कौन सी नज्म आपके निसाब में शामिल है? हम नहीं जानते। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। पचास नंबर क्वेश्चन जाहिदा जैदी किस मजमून के प्रोफेसर थी? तो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अंग्रेजी के प्रोफेसर थी। इक्यावन नंबर क्वेश्चन मिर्जा गालिब किस किस साल पैदा हुए? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में पैदा हुआ। बावन नंबर क्वेश्चन दिए गए मिसरा को मुकम्मल कीजिए। दाइम परा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसी ज़िंदगी के पत्थर नहीं हूँ मैं, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा तर्ज के साथ मैं आप लोगों के पास पहुँचा दे रहा हूँ, समाप्त कर रहे हैं, ठीक है। कि दाइम परा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, और खाक ऐसी ज़िंदगी के पत्थर नहीं हूँ मैं, दाइम परा हुआ। चलिए आवाज़ फंस रही है इसलिए आप लोग एक बार, मैं एक बार ऑलरेडी जो है इसको तर्ज के साथ पढ़ चुका हूँ। तिरपन नंबर क्वेश्चन देखेंगे तेजी के साथ, ज़ैल में किस शायर का ताल्लुक जो है फिल्मी गीत से नहीं है? सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका मीर तकी मीर हो जाएगा, ठीक है। चौवन नंबर क्वेश्चन, किस शायर को बादशाह गज़ल कहते हैं? बादशाह गज़ल तो मीर तकी मीर को कहते हैं। पचपन नंबर क्वेश्चन, मुझे दिल की खता पर यास शर्माना नहीं आता, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन, यगाना चंगेजी का असल नाम क्या था? यगाना चंगेजी का असल नाम मिर्जा वाजिद हुसैन था। सत्तावन नंबर क्वेश्चन, खलीलुर रहमान अज़मी का ताल्लुक किस मा, मारूफ तालीम इदारे से था? तो आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ से था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास अट्ठावन नंबर मुंदरजा ज़ैल शेर में घना दरख्त से क्या मुराद है? जी चाहता तो बैठता यादों की छाँव में, ऐसा घना दरख्त भी जड़ से उखड़ गया। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, याद से मुराद है, ठीक है। फिफ्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, किस शायर का ताल्लुक सूबे बिहार से है? सही answer option number C Ata Kakvi का ताल्लुक सूबे बिहार से है। साठ नंबर क्वेश्चन कहता है तारीख गमे अरशद किसकी मौत पर लिखी गई है? ऑप्शन नंबर बी बेटे की मौत पर लिखी गई है, ठीक है। इकसठ नंबर क्वेश्चन, मर्सिया की तमहीद को क्या कहते हैं? चेहरा कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट। बासठ नंबर क्वेश्चन, मीर अनीस का पूरा नाम क्या है? मीर अनीस का पूरा नाम Mir Babbar Ali, option number D बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास तिरसठ नंबर पर उर्दू के पहले मर्सिया का नाम बताइए, नौसरहार, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। चौसठ नंबर क्वेश्चन, निसाब में शामिल जोश मलीहाबादी की नज़्म कौन है? शिकस्त जिंदा का ख्वाब, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। पैंसठ नंबर क्वेश्चन, मिजाज लखनवी की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? ऑप्शन नंबर बी आवारा हो जाएगा, ठीक है। छियासठ नंबर क्वेश्चन, दबिस्तान दक्कन के सबसे बड़े गजल को शायर कौन है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा वली दखनी हो जाएगा। सैंसठ नंबर क्वेश्चन, गुलाम अली रासिक का ताल्लुक कहाँ से है? ऑप्शन नंबर बी अजीमाबाद से हो जाएगा। अड़सठ नंबर क्वेश्चन, मदा का ताल्लुक किस सिन्फ शायरी से है? गजल से, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन, तज़हीक रोजगार क्या है? सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कसीदा। चलिए सत्तर नंबर क्वेश्चन आपके पास, साहिर साहिर ने उर्दू फारसी की तालीम किस उस्ताद से हासिल की? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा फैयाज हर गाँव हर गाँव से हासिल की, ठीक है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन आपके पास, इल्म का मुतरादिफ क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए दानिश हो जाएगा। बहत्तर नंबर क्वेश्चन आपके पास, आज आना का माने होता है, सही आंसर ऑप्शन नंबर सी नुकसान पहुंचाना हो जाएगा, ठीक है। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन आपके पास, हम हम घर जा रहा है, इसमें जो है फेल क्या है? सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जा रहा है, ठीक है। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन, कुरान क्या है? कुरान जो है आपका इसमें जामिद और इसमें मारफा दोनों हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आ, आ, ऑप्शन नंबर ए और सी पूरा परफेक्ट हो जाए, ठीक है। इसलिए ऑप्शन नंबर डी में आप लोगों को मारना है ए और सी दोनों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके पचहत्तर नंबर पे, मेरे लिए एक गिलास पानी लाओ, ये जुमला की कौन सी किस्म है? मैं आप लोगों को कई बार बता चुका हूँ, जब भी हुक्म जाहिर हो जुमला अमरिया हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, ठीक, फेले अमरिया हो जाएगा, ठीक है। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन आपके पास फिक्र की जमा क्या होगी? फिक्र की जमा अफकार हो जाएगा। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन, मिर्जा असदुल्ला खान गालिब में गालिब क्या है? ऑप्शन नंबर सी तखल्लुस हो जाएगा। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, ज़हीन तालिब इल्म में ज़हीन क्या है? ऑप्शन नंबर सी सिफत हो जाएगा। Seventy nine number question, Bharat Ratna क्या है? भारत रत्न जो है ना आपका ऑप्शन नंबर डी खिताब हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अस्सी नंबर क्वेश्चन आपके पास तौहीद का इसम फाइल क्या होगा? मोहित हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। इक्यासी नंबर क्वेश्चन, दिल दिल जोई के सही माना क्या है? दिल जोई के सही माना आपका तसल्ली हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बिरासी नंबर क्वेश्चन आपके हमारे उस्ताद के वालिदा तालीम याफ्ता खातून है, इस जुमला में तालीम याफ्ता क्या है? ऑप्शन नंबर ए सिफत हो जाएगा, ठीक है। तिरासी नंबर क्वेश्चन, अबू बकर किस तरह का नाम है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कुन्नियत नाम है, जो नाम रिश्ता के ताल्लुक से पुकारा जाए वैसे नाम को कुन्नियत कहते हैं। चौरासी नंबर क्वेश्चन, जैल में मीर के जैल में जो है मीर किस इसमें की मिसाल है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा तखल्लुस हो जाएगा। मीर अनीस जो है ना मीर तखल्लुस किया करते हैं अपने शेर शायरी में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, छियासी नंबर क्वेश्चन, पचासी नंबर क्वेश्चन आपके पास अकरम रोजाना पाबंदी के साथ नमाज पढ़ता है, इस जुमला में अकरम आ, क्या है? तो अकरम जो है ना नमाज पढ़ने का काम करता है, मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, जो काम करने वाला हो तो वो फाइल होता है, यानी सब्जेक्ट होता है। इंग्लिश में बात करें तो सब्जेक्ट ऑप्शन नंबर डी सम फाइल हो जाएगा, ठीक है। चलिए छियासी नंबर क्वेश्चन, शमसुल उलमा किस इसमें की मिसाल है? ऑप्शन नंबर सी खिताब हो जाएगा। सतासी नंबर क्वेश्चन, जैल में इसमें मुसक्कर कौन है? इसका जो है इसमें मुसक्कर जिससे किसी चीज की छोटाई पर जाहिर हो, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल पगड़ी हो जाएगा, ठीक है। अठासी नंबर क्वेश्चन आपके पास जैल में इसमें ज़र्फ कौन है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा डाक खाना, ठीक है। चलिए नवासी नंबर क्वेश्चन, मेरा भाई मेरा भाई कल स्कूल जाएगा, ये ये जमाना की कौन किस्म है? मुस्तकबिल हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नब्बे नंबर पे स्कूल क्या है? स्कूल इसमें ज़र्फ है। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन, अलम की जमा क्या हो, अलम की जमा क्या होगी? तो मैं आप लोगों को कई बार बता चुका हूं, अलम का माने होता है झंडा, अलम की जमा जो है आलाम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। बिरानवे नंबर क्वेश्चन, जैल में माजी शिक्षा की मिसाल कौन है? वह लोग पढ़े होंगे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इसमें शक हो रहा है, ठीक है। तिरानवे नंबर क्वेश्चन, वकील की जमा क्या होगी? वकील की जमा वकुला, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट है। चौरानवे क्वेश्चन, इनमें से मुअन्नस की निशानदेही कीजिए, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, रूह हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके पंचानवे नंबर क्वेश्चन, बामानी लफ्ज को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए यानी कलमा हो जाएगा। छियानवे नंबर क्वेश्चन आपके पास जो नाम रिश्ता के बिना पर हो उसे क्या कहते हैं? उसे कुन्नियत कहते हैं। जो जो नाम जो है रिश्ता के ताल्लुक से पुकारा जाए उसे नाम को कुन्नियत कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। सल्तान नंबर क्वेश्चन, रुबाई की जमा क्या होगी? रुबाई की जमा जो है रुबाइयत हो जाएगा, रुबाई नहीं हो, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। रुबाइयत, रुबाई की जमा जमा आपका रुबाइयत। नेक्स्ट क्वेश्चन अट्ठानबे नंबर क्वेश्चन, वकूफ से सिफत बनाइए। वकूफ से सिफत अगर आप लोग बनाएंगे तो बेवकूफ होता है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आप लोग ऑप्शन नंबर डी पे मारना, बी नहीं बोला मैं, ऑप्शन नंबर डी मारा, ठीक है। चलिए निन्यानवे नंबर क्वेश्चन आपके पास ईदगाह क्या है? ईदगाह जो है इसमें ज़र्फ हो जाएगा, जिससे किसी जगह का इल्म हो वो आपका इसमें ज़र्फ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एक सौ नंबर क्वेश्चन आपके पास बातिन की जिद क्या होगी? बातिन की जिद जो है ना जाहिर होती है, जाहिर की जिद बातिन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा आप लोगों का। चलिए उम्मीद है कि आप लोगों को बिल्कुल परफेक्ट तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अगर फास्ट लगा है, इससे पहले मैं आप लोगों का इसका लाइव लेक्चर ले चुका हूं, आप लोग लाइव लाइव क्लास को भी देख सकते हैं, लाइव सेशन को देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अगर जिसको स्लो देखना है आप लोग लाइव सेशन को देखें। बाकी मैं सब्जेक्टिव का क्वेश्चन ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, सब्जेक्टिव का पूरा फुल्ली सोल्यूशन, और ये वाला PDF भी मैं आप लोगों को एप्लीकेशन पे डाल के रखा हूँ। सर्च कीजिए प्ले स्टोर पे AS URDU Education, ठीक है, AS URDU Education channel का नाम से आप लोग जो है फटाफट से सर्च कीजिए, प्ले स्टोर पे आप लोगों को एप्लीकेशन मिल जाएगा। वहाँ पे जो है एक टेस्ट का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, या फिर PDF का ऑप्शन मिलेगा, या फिर 12th का कोर्स पे जाने के बाद फ्री PDF का एक ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे जाकर के आप लोग PDF को देख सकते हैं, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव को। मैं आप लोगों को सब्जेक्टिव का क्वेश्चन को दिखा दे रहा हूँ एक नज़र। देखिए दर्ज ज़ैल उन्वानात में से किसी एक पर मजमून लिखे, तो मैं ईद उल फित्र पे जो है सोल्यूशन करके लाया हूँ, ठीक है। ईद उल फित्र का जो है वहाँ पर सब्जेक्टिव दिया हुआ है, ऑलरेडी वीडियो भी एक बन चुकी है, अगर आप लोग वहाँ पर ज्वाइन नहीं हो पा रहे हैं तो सब्जेक्टिव का वीडियो बन चुकी है, चैनल पे जाकर के वीडियो वाला सेक्शन पे देख लीजिए, सब्जेक्टिव नाम से होगा, ठीक है। तो कुछ घंटा का लगभग उसी तरह 24-25 घंटा होगी अपलोड होने का, आप लोग देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। चलिए तो आगे मैं आप लोगों को यहाँ पे ये सॉल्यूशन करके दिया, मुंदरजा शेल में मुंदरजा ज़ैल अशआर में से किसी दोष की तशरीह, गुलदस्ता माना को नए ढंग से बांधो, एक फूल का मजमून हो तो हो तो सौ रंग से बांध दो, इसका मैं सॉल्यूशन कर लिया हूँ, आप लोग एक बार देख लीजिएगा, ठीक है, पूरा सॉल्यूशन पूरा का पूरा। अब देखिए इस इक्तिबास का मैं सॉल्यूशन किया हूँ आप लोगों को, मुंदरजा ज़ैल इक्तिबास की तशरीह से का के हवाले से कीजिए, तो मैं इसका किया हूँ सॉल्यूशन। देखिए इब्तिदा इब्तिदाई से तबीयत कुछ ऐसी हुई कि हुकूमत का हुकूमत ख्वाह और जलवत से गुरेज़ा रहता था, लोग लड़कपन का ज़माना खेल कूद में बसर करते थे, ठीक है। इसका मैं सॉल्यूशन करके आप लोगों को एप्लीकेशन पर डाल दिया हूँ, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। देखिए अपने दोस्त को गर्मी के तातील तातील साथ गुजारने की गर्ज से ख़त लिखा है। बाकी अपने कॉलेज के प्रिंसिपल को एक ख़त दरखास्त लिखी, ये ख़त मैं आप लोगों को सोल्यूशन में दे चुका हूँ, ठीक है। देखिए अब आगे क्वेश्चन पूछ रखा है, दरअसल सवाल में से सिर्फ पाँच के मुख्तसर जवाब देना है आप लोगों को। बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नहीं तहकीक सैयद सुलेमान नदवी की किस किताब से माखूज़ है, इसका सोल्यूशन मैं आप लोगों को पूरा का पूरा बता चुका हूँ उसमें, ठीक है। बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक सैयद सुलेमान नदवी की किस किताब से माखूज़ है, तो आ, क्या हो जाएगा, नुकूश सुलेमानी, ठीक है। आप लोग यहाँ पे लिख देना नुकूश सुलेमानी, मैं आप लोगों को एक बार लिख दे रहा हूँ, ठीक है, इसको आप लोग लिख लेना, नुकूश क्या हो जाएगा सुलेमानी, तो आप लोग यहाँ सुलेमान से सुलेमानी लिख देना, ठीक है ना। चलिए इस तरह करके आप लोग बना लेना। अब देखिए आगे पूछ रखा है शहजादे फ़कीर को कितनी अशरफियाँ देता है, तो शहजादे जो है ना एक अशरफियाँ देता है, कितना अशरफियाँ, एक, यहाँ पे जो है ना कितनी की जगह एक लगा देना, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे आप लोगों को एक सोल्यूशन दिया, मौलाना आज़ाद के दो अखबार के नाम बताइए, तो अल हिलाल अल बलाग अल बलाग जो है ये दोनों अखबार का नाम मैं दे चुका हूँ, ठीक है। उसमें शायद के सब्जेक्टिव में नहीं है इसलिए मैं इसमें बता दे रहा हूँ आप लोगों को ये वाला, ठीक है। किस शायर से मुतासिर होकर मेरा सफ़र नज़्म लिखी गई है, तो अल्लामा इकबाल से, आप लोग लिख देना इकबाल, क्या लिखना इकबाल, ठीक है। अगर लिखना नहीं आता आप लोग इस तरह लिख देना इकबाल, इकबाल से जो है मुतासिर होकर जो है मुतासिर होकर जो मेरा सफ़र नज़्म लिखी गई है, ठीक है। चलिए बाकी ये सारा चीज़ तो हो ही गया कंप्लीट लगभग। देखिए खलील अब आगे जो है ना यहाँ पे छः नंबर क्वेश्चन पे मुंदरजा ज़ैल में से किसी तीन सवालों के जवाब दीजिए, उसमें दस था क्वेश्चन, दस में से पाँच का जवाब देना था, उसका पूरा सोल्यूशन हो चुका शायद।
खलील रहमान की पीएचडी, हाँ चलिए वो सारा हो चुका है, ठीक है। अब देखिए छह नंबर क्वेश्चन मुंदरजा में से किसी तीन सवाल का जवाब देना है। मिट्टी का तेल तमाम तेलों से क्यों बढ़कर है? मैं आप लोगों को बताया था मिट्टी का तेल तमाम तेलों से इसलिए ज़रूरत और उफादियत के लिहाज से बढ़ चढ़ कर है, क्योंकि मिट्टी का तेल से ही लोग जो है पहले ज़माने के टाइम पे जो है गाड़ियाँ, मोटर कार वगैरह वगैरह में, सर फैक्ट्री वगैरह में हर चीज़ में इस्तेमाल करते थे। इसलिए जो है मिट्टी के तेल की वजह से आज जो है हम लोग यहाँ तक डेवलप हुए हैं। उसके बाद अभी के ज़माने में बिजली वगैरह आ चुकी है, इसलिए मिट्टी का तेल को इतना अहमियत नहीं दिया जाता है। इस तरह आप लोग मिट्टी के तेल के बारे में अगर आप लोगों को पता होगा, इस तरह बिहार के लोग हैं तो मिट्टी का तेल का उपयोग तो जरूर किए होंगे, उसके बारे में खूबी सारी खूबियां को बयान कर देना है इसमें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे आप लोगों को बताना है अफसाना इब्राहिम सिक्का में किस गांव का किस्सा बयान किया गया। तो अफसाना इब्राहिम सिक्का में जो है ना धुरन गांव का किस्सा बयान किया गया। इस गांव में जो है बहुत ही खस्ता खाली गांव थे, खस्ता, इसमें न नल वगैरह था, पानी वगैरह का सुविधा नहीं था और न रोड वगैरह कुछ था। इस, इस टाइप का मैं सब्जेक्टिव का सोल्यूशन दे चुका हूँ, आप लोग वहाँ पे देख लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आगे यहाँ पे जो है ना मक्ता किसे कहते हैं, किसी गजल का एक मक्ता लिखिए। तो मक्ता जो है वह, वह गजल का वह शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करते हैं, करते हैं वैसे शेर को मक्ता कहते हैं, ठीक है। कोई भी मक्ते का यानी लास्ट का शेर आप लोगों को दो शेर लास्ट में लिख देना है, ठीक है। आप लोग इस तरह करके एक शेर लिख सकते हैं, खुदा ही जाने यगाना मैं कौन हूँ क्या हूँ, ठीक है, आ, समझता हूँ मगर दुनिया को समझाना नहीं आता, ठीक है। इसी तरह आप लोगों को जो है एक मक्ते का शेर इस तरह लिख लेना है, ठीक है। उसके बाद आगे है नज्म मेरा सफ़र मौत का, चलिए ये सारा सारा सोल्यूशन लगभग लगभग हो चुका है। अब देखिए इसका तलखीस आप लोगों को पेश करना, दरअसल इबारत की तलखीस पेश कीजिए। ये सारा का सारा तलखीस का भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा चुका हूँ, ठीक है। उसके बाद जो है ना यहाँ पे दर्ज में से किसी एक सबक का खुला, खुलासा कीजिए, तो प्रॉमिस का भी खुलासा मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, PDF आप लोगों को प्रोवाइड करा चुका हूँ एप्लीकेशन पे। अगर एप्लीकेशन पे आप लोग नहीं हो पा रहे हैं, अगर मुश्किल हो रहा है, कुछ दुश्वारी हो रही है, तो आप लोग सब्जेक्टिव का क्वेश्चन वीडियो को देख लीजिए। बाकी अगर आप लोग कोर्स पे अभी तक ज्वाइन नहीं हुए हैं, यहाँ से जो भी चैनल जो भी इस चैनल को सब्सक्राइब करके जो है यहाँ पे जो भी कोर्स पे ज्वाइन हो चुके हैं, ठीक है, 95 प्लस स्कोर किए हैं। अगर आप भी इस बार 95 प्लस स्कोर करना चाहते हैं तो आज ही कोर्स को ज्वाइन कीजिए। ज्वाइन करने के लिए एप्लीकेशन पे जाकर के कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर हमारे इस नंबर पर राब्ता करें नौ सौ पचास आठ सौ इक्कीस सैंतालीस साठ, ठीक है, सैंतालीस साठ इस नंबर पर राब्ता करके कंप्लीट नोट्स PDF को प्रोवाइड कर सकते हैं। बाकी आप लोग फीडबैक जरूर बताना है आज की इस क्लास को मैं आप लोगों को कैसा लगा, बेहतर लगा कि नहीं लगा। कम टाइम में आप लोगों को मैं ज़्यादा क्वेश्चन का प्रोवाइड कराया, सब्जेक्टिव भी थोड़ा बहुत जो है आप लोगों को इसी वीडियो में सोल्यूशन दे दिया। चलिए फिर मिलते हैं एक अगली सेशन में, अगली क्लास में। जब तक के लिए खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके अपने सभी फ्रेंड तक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली सेशन में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।